नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि क्या होते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आपने सुने होंगे 17 SDG कि भाई इस 17 में क्या आते हैं, no poverty, no hunger, decent work, अच्छा पानी, अच्छी स्वच्छता, ये सारी चीज़ें जो हैं इस 17 गोल्स के अंदर आती हैं। और 2030 तक इनको कंप्लीट करना या फिर इनको हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है। अभी ये चर्चा में क्यों है? क्योंकि अभी तो 2022 चल रहा है, 2030 में चलते बात करते तब भी समझते। अभी चर्चा में इसलिए है क्योंकि इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो इसको इम्प्लीमेंट करती है एसडीएसएम, अभी हाल ही में उसके द्वारा एक रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है जिसमें बोला गया है कि भाई जो भारत है उसकी रैंकिंग कुछ अच्छी नहीं चल रही है, पिछले साल के मुकाबले रैंकिंग खराब ही होती जा रही है। तो हम देखेंगे कि भारत की रैंकिंग इतनी खराब क्यों हो रही है। भले ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल इनके अंदर मैं बात करूं या फिर जैसे अभी एनवायरनमेंट से रिलेटेड हमारे देश की एक रिपोर्ट निकाली गई है जिसमें 180 देशों में से जो भारत का जो रैंक आया है, हमने बॉटम से यानी नीचे से टॉप किया है, हमारा रैंक जो है वो 180वां है। तो इतनी ज्यादा रैंकिंग भारत की खराब चल रही है, इसके रीजन क्या है, इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। देखिए, global sustainable development report 2022 release की गई और इसमें बोला गया कि जो 163 देश हैं यानी 163 जो कंट्रीज हैं उसमें से भारत ने 121वां स्थान प्राप्त किया है। और देखिए 2020 में मैं बात करूं 117वां रैंक था, 2021 में 120वां रैंक था। हाँ, अभी हम जानेंगे कि क्या रीजन है। 2021 में तो सारे ही देशों ने SDG के अंदर बहुत खराब प्रदर्शन किया है, यानी कि जो उनके गोल्स थे 17 गोल्स थे यहाँ पर लिखे हुए हैं, ये भी आप लोगों को बताऊंगा। जो 17 गोल थे उनको अचीव करने में बहुत बुरी हालत रही है 2021 में। रीजन यह था क्योंकि आपको पता है पेंडेमिक था 2020 2019 के अंदर, जैसे ये कोविड 19 का पेंडेमिक चला था जिसके कारण बहुत ज्यादा देशों के अंदर SDG के अंदर गिरावट हमें देखने को मिली थी। और इससे पहले 2022 में, मतलब कि February 2022 में प्रधानमंत्री ने, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, उन्होंने ऊर्जा और संसाधन संस्थान विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन को संबोधित भी किया था। अब बात कर लेते हैं कि SDG होता क्या है, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल।
अगर आप इस नाम पर फोकस करें ना, सस्टेन, सस्टेन, सस्टेन करके चलना है। सस्टेन करने के चलने का मतलब है कि भैया हमें डेवलपमेंट तो करनी ही करनी है, लेकिन जो डेवलपमेंट के लिए हम रिसोर्सेज यूज कर रहे हैं उनको सही से यूज करना है। ऐसा नहीं है कि हमने इतना ही ज्यादा रिसोर्सेज को यूज कर लिया कि आने वाले टाइम में जो जनरेशन है, जो जनरेशन है इनके लिए भाई साहब कुछ बचे ही ना, मतलब ये बिल्कुल एक तरीके से इनके पास कोई रिसोर्स ही ना बच जाए, हम ही इतना रिसोर्स यूज करके चल गए, तो ऐसा यूज ऐसा ही नहीं करने हैं। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है। अब यहां पर बात करें सस्टेनेबल डेवलपमेंट को वैसे वैश्विक लक्ष्यों के रूप में यानी कि ग्लोबल गोल्स के रूप में भी जाना जाता है। वर्ष 2015 में यूएन ने बोला था कि गरीबी को समाप्त करने और जो हमारा प्लेनेट है उसकी रक्षा करने के लिए वर्ष 2030 तक सभी की शांति और समृद्धि को सुनिश्चित करने के लिए इसे सार्वभौमिक आह्वान के रूप में अपनाया था। यानी कि पीस, पीस लेकर आएंगे, मतलब कि शांति स्थापित करेंगे, प्लेनेट की रक्षा करेंगे, गरीबी को खत्म करेंगे 2030 तक। ये सब बातें बोली गई थी, मतलब कि 2030 तक ये सब हासिल करना, ये बातें बोली गई थी। और 2015 में, सितंबर 2015 में इसे एक तरीके से हमारे सामने लाया गया था सस्टेनेबल, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को। देखिए SDG से पहले एक एमडीजी हुआ करता था, millennium development goal, millennium development goal. कमी इसके अंदर ये थी कि इसमें ज्यादातर जो है वो डेवलपिंग कंट्री को ज्यादातर फोकस किया जाता था, लेकिन फिर जो यूएन है उसको समझ में आया कि भैया इससे तो हालात खराब हो जाएंगे, हम डेवलपिंग या जो विकासशील है उनको क्यों इतना फोकस कर रहे हैं, हमें तो सभी को साथ लेके चलना है। तो यहां पर आए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल, इसमें सभी विश्व के सभी देश जो डेवलप्ड हैं, डेवलपिंग है, उन सब के ऊपर फोकस किया जाएगा इसके अंदर। तो अब बात करते हैं 17 SDG जो यानी कि, अ, इंटीग्रेटेड है। देखिए इन लक्ष्यों के अंतर्गत एक क्षेत्र में की गई कार्रवाई दूसरे क्षेत्र के परिणामों को प्रभावित करेगी और इनके अंतर्गत देखिए इसका क्या मतलब है, आप किसी चीज के अंदर कोई भी एक्शन लेते हैं वो दूसरे एक्शन को, वो दूसरे एक्शन को क्या करेगा, वो प्रभावित करेगा, ये बात बोली गई है। जैसे कि यहां पर इसके अंदर फोकस करने की बात आती है सामाजिक यानी कि जो सोशल है, आर्थिक यानी कि जो इकोनॉमिक है, और पर्यावरणिक यानी जो एनवायरनमेंट है। यानी कि अगर आपने इसमें से किसी के अंदर भी एक्शन किया डेफिनेटली दूसरे के अंदर इसका प्रभाव हमें देखने को मिलेगा। अब SDG के अंदर सबसे ज्यादा प्रायोरिटी या फोकस जो है वो डेवलपिंग कंट्री जो या फिर कहेंगे पिछड़े जो देश हैं उनके ऊपर की गई है। और SDG के अंदर गरीबी को खत्म करना, भुखमरी को खत्म करना, एड्स को खत्म करना और जो महिलाओं के खिलाफ जो भेदभाव है उनको खत्म करने, इनके ऊपर फोकस किया गया है। अब बात कर लेते हैं कि इसके अंदर जो 17 जो गोल हैं वो क्या-क्या हैं। देखिए अब जो इसमें पहला गोल ये आता है कि नो पॉवर्टी, यानी कि गरीबी को खत्म करेंगे, शून्य गरीबी होगी, शून्य भूखमरी होगी। अब यहाँ पर जीरो हंगर, यानी कि भूख से नहीं मरेगा यहाँ पर, यानी कि शून्य भूखमरी हम लेकर आएंगे, शून्य गरीबी हम लेकर आएंगे, मतलब कि नो पॉवर्टी हम कर देंगे, नो हंगर, जीरो हंगर हम करेंगे। और good health and wellbeing, यानी अच्छा स्वास्थ्य प्रोवाइड करवाया जाए। क्वालिटी एजुकेशन, यानी कि अच्छी एजुकेशन यहाँ पर दी जाए, तो ये हो गया। फिर आते हैं जेंडर इक्वालिटी, यानी कि जो आप भेदभाव कर रहे हो लड़के लड़कियों के बीच में, तो वो सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए, जेंडर इक्वालिटी होनी चाहिए, सबको बराबरी का हक दिया जाना चाहिए। अब यहाँ पर क्लीन वाटर एंड सैनिटाइजेशन, अब ये इसके बाद सेवन जो है अफोर्डेबल एंड ग्रीन एनर्जी, यानी ग्रीन एनर्जी को बढ़ावा ज़्यादा दिया जाएगा। डिसेंट वर्क, यानी सबको काम करने के लिए एक मतलब कि सबको काम प्रोवाइड कराया जाएगा और इकोनॉमी की ग्रोथ करवाई जाएगी। इंडस्ट्रियल इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर, इनके ऊपर फोकस किया जाएगा। इनइक्वालिटी को रिड्यूस किया जाएगा। सस्टेनेबल सिटीज एंड कम्युनिटीज को इंक्रीज किया जाएगा। Response responsible consumption and production, यानी कि फिर से बोला ना कि हमें चीज़ों का, रिसोर्सेज का सही ढंग से हमें यूज करना है। क्लाइमेट एक्शन हो गया, लाइफ बायोडाइवर्स बायो वाटर हो गया, लाइफ ऑन लैंड हो गया, peace, justice and strong institutions, मतलब कि शांति, न्याय और सशक्त संस्थाएं को मतलब स्थापित करना, इनको बढ़ावा देना। पार्टनरशिप फॉर द गोल, और की मतलब लक्ष्य हेतु भागीदारी को लेकर आना। तो ये हो गया हमारे सामने 17 गोल्स हो जाते हैं। अब एक एक करके हम इनके अंदर ये भी देखेंगे कि भारत ने किसके अंदर अच्छा परफॉर्म किया और किन जो गोल्स हैं उनके अंदर हमने अच्छा परफॉर्म नहीं किया, और कौन-कौन से भारत के अंदर राज्य हैं जो पिछले कई दो सालों से हम देख रहे हैं कि उनके अंदर SDG के जो गोल है वो हासिल करने में या उनके अंदर कोई प्रोग्रेस करने में वो नाकाम हो रहे हैं। खैर, अब इस रिपोर्ट के ऊपर आते हैं। देखिए रिपोर्ट में क्या कहा गया, सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में देशों की प्रगति का एक वैश्विक मूल्यांकन है ये, यानी कि SDG जो गोल है उसमें कितनी किसने प्रोग्रेस की, ये रिपोर्ट ये बताती है। एक यह सतत विकास समाधान नेटवर्क, यानी कि इट इज पब्लिश्ड बाय, इसको पब्लिश किया गया है एक इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट है at the sustainable development solution network, यानी कि एसडीएसएन है। एसडीएसएन के द्वारा जो है इस रिपोर्ट को निकाला गया है। ध्यान रखना, एसडीएसएन के द्वारा SDG, SDG को जो है वो प्रकाशित किया गया है, जिसके अंदर 17 गोल है। और ये SDG जो है क्या बताया है इस रिपोर्ट के अंदर कि जो लोग, जो कंट्रीज हैं वो इस SDG को हासिल या फिर इसमें प्रोग्रेस करने में कितने कामयाब हुए हैं, उनकी एक रिपोर्ट निकाली गई है। सतत विकास के क्षेत्र में व्यवहारिक समस्याओं के समाधान को बढ़ावा देने, सतत विकास लक्ष्यों यानी SDG को लागू करने, वैश्विक स्तर पर वैज्ञानिक और तकनीकी विशेषज्ञ, विशेषज्ञता जुटाने के लिए एसडीएसएन ने इसे वर्ष 2012 में शुरू किया गया था। यानी कि जो एस डी एस एन है वॉज लॉन्च्ड इन 2012, 2012 में एस डी एस एन को लॉन्च किया गया था, जिसके अंदर बोला गया था ये जो है वो SDG को लागू करने, उसको इम्प्लीमेंट करने, उसमें कोई सुझाव देने, उसमें वैज्ञानिक या तकनीकी हर चीज़ से सहायता करने के लिए वो आगे रहेगा, चाहे वो इंटरनेशनल लेवल पे हो, चाहे वो स्टेट लेवल पे हो, हर तरीके से ये समर्थन करने के लिए प्रतिबद्ध है। अब रैंकिंग की बात कर लेते हैं। देश के समग्र यानी एक ओवरऑल स्कोर निकाला जाता है, उस ओवरऑल स्कोर के ऊपर रैंक प्रोवाइड कराया जाता है। ओवरऑल स्कोर मतलब कि जो 17 जो गोल हैं उनमें देखा जाता है कि कुल कितनी प्रगति की गई है, उसको मापा जाता है। अब यहाँ पर परसेंटेज के तौर पे बात की जाती है, अगर किसी ने 100 का स्कोर लिया है तो यानी उसने सभी जो SDG हैं यानी 17 गोल हैं उनको प्राप्त कर लिया है। और प्रदर्शन की बात करें कि इस देश ने सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है, तो इस रिपोर्ट में फिनलैंड ने टॉप किया है। सेकंड नंबर पे नॉर्डिक कंट्रीज आती हैं, यानी कि सेकंड नंबर पे डेनमार्क, थर्ड नंबर पे स्वीडन और फोर्थ नंबर पे नॉर्वे आते हैं। और सबसे ज्यादा विकास कहाँ देखने को मिला या फिर कहें कि SDG में सबसे बढ़िया प्रोग्रेस कहें कि किसने सबसे अच्छी की है, तो ये आते हैं हमारे सामने पूर्व और दक्षिण एशिया के जो क्षेत्र हैं उन्होंने काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस की है। और हमारे यहाँ पर हमारे पड़ोसी देश बांग्लादेश और एक कंबोडिया जो देश है, इन दोनों देश ने 2015 में जो अपना ये SDG अपनाया था उसके बाद बहुत अच्छी प्रगति इन्होंने की है। और इसके बाद विपरीत बात करूं तो वेनेजुएला ने बहुत खराब प्रदर्शन किया है इस रिपोर्ट के मुताबिक। और इस रिपोर्ट की जो प्रमुख विशेषताएं इसके बारे में बात कर लेते हैं। विश्व यानी वर्ल्ड के तौर पे बात करते हैं, फिर हम आते हैं हमारे India के तौर पे। देखिए, multiple and simultaneous health, climate, biodiversity, geopolitical and military crisis, यानी इतने जो क्राइसिस आ रहे हैं उन्होंने बहुत ज्यादा प्रभाव किया है इस सस्टेनेबल डेवलपमेंट ग्लोबली, मतलब कि हर ग्लोबल लेवल पे इन सब चीजों पे प्रभाव पड़ा है। SDG index world average has slightly decreased in 2021 for the second year in a row। मतलब बोला गया है कि 2021 में ये थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है। रीजन क्या है? देखिए, रीजन है हमारे सामने जो कोविड था उसकी वजह से, और यहां पर सबसे ज्यादा इस पेंडेमिक की वजह से SDG 1 यानी नो पॉवर्टी, इसमें काफी ज्यादा प्रभाव पड़ा। SDG 8 है जिसमें decent work, economic growth, obviously जैसे पेंडेमिक हमें देखने को मिला था जिसमें गरीबी को एक तरीके से खत्म करने की बात कही थी, लेकिन पेंडेमिक में तो गरीबी बढ़ गई थी, लोगों के काम वहां पर नहीं रहे थे, लोगों को घर पे रहना पड़ा था, तो इकोनॉमिक ग्रोथ रुक गई थी। तो सबसे ज्यादा प्रभाव तो यहाँ पर पेंडेमिक के दौरान ही पड़ा था। और परफॉर्मेंस कुछ अच्छी नहीं रही थी SDG 11 से लेकर 15 तक, यानी क्लाइमेट में, बायोडाइवर्सिटी में, सस्टेनेबल अर्बन डेवलपमेंट गोल, यहाँ पर कुछ अच्छी प्रोग्रेस नहीं कर पाए थे। और besides there massive humanitarian cost, काफी ज्यादा अभी जान माल की हानि हुई है, जैसे मिलिट्री कंफ्लिक्ट चला है, जो युद्ध चल रहा है इंक्लूडिंग the war in Ukraine, जिसके कारण जो है काफी ज्यादा प्रभाव पड़ा है यहाँ पर फूड सिक्योरिटी, देखिए फूड सिक्योरिटी का मतलब क्या हुआ, यूक्रेन के अंदर वो यूरोप को काफी ज्यादा मात्रा में, या फिर कहें कि यूक्रेन में सबसे ज्यादा गेहूं होता है जो यूरोप को प्रोवाइड करता है। अब यूक्रेन में युद्ध चल रहा है जिससे फूड क्राइसिस की या फूड सिक्योरिटी की समस्या सामने आ रही है। एनर्जी के प्राइस हाइक हो रहे हैं। एनर्जी के प्राइस हाइक क्यों हो रहे हैं? क्योंकि जितने भी जो यूरोपियन कंट्रीज हैं वो क्या करती हैं, वो गैस और तेल जो है वो रूस से लेती हैं। अब रूस से भैया सैंक्शन लगा रखे हैं, ये ले नहीं सकते, नहीं ले सकते। इसके कारण क्या है, यहाँ पर ये जो देश हैं, यूरोपियन देश हैं, ये ठंडे हैं, यानी कि कूल, बड़े बड़े होता है ना कि कूल गाय, ये कूल गाय हैं, जिसके कारण क्या है कि अपने घर को गर्म रखने के लिए इनसे गैस लेते हैं। अब गैस जब ये लेते हैं तो भैया तो इनके घर गर्म रहते हैं, सब चीजें सही रहती थी पहले पीछे जब ये युद्ध नहीं चल रहा था। जब से सैंक्शन लगे हैं ये गैस नहीं ले पा रहे हैं। गैस ना लेने के कारण, गैस ना लेने के कारण भैया जो ये प्राइस है यहाँ पर अपने गर्म को गर्म रखने के लिए, गर्म रखने के लिए जो गैसेस हैं, जो पेट्रोलियम है, इन सब चीज़ों का प्राइस इंक्रीज हो गया है, जिसके कारण यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से असंतोष फैला हुआ है इन देशों में। खैर भारत के ऊपर आते हैं। देखिए भारत की तैयारी में कहीं ना कहीं कमी रह गई है। बोला गया है कि देखिए India is not placed well to achieve the United Nation mandated sustainable development goal, यानी कि भारत जो यूनाइटेड नेशन के द्वारा जो SDG जो कहे गए थे उनको प्राप्त करने में, अचीव करने में वो सही ढंग से परफॉर्म नहीं कर पाया। रीजन ये था कि हमारी तैयारी नहीं थी पिछले सालों के मुकाबले या फिर दूसरे देश के मुकाबले हम बात करें, और हमें सबसे ज्यादा जो चुनौतियां हैं वो देखने को मिली हैं ग्यारह जो गोल हैं उनको हासिल करने में। देखिए एक बात करते हैं SDG एट, SDG एट जिसके अंदर इंश्योरिंग डिसेंट वर्क, यानी कि काम प्रोवाइड करना, इकोनॉमिक ग्रोथ करना, इसमें बहुत ज्यादा एक अधिक चुनौतीपूर्ण हमारे सामने रहा है। यानी कि लोगों को काम नहीं मिला है, लोग बेरोजगार हैं, और ये डेफिनेटली हम देख रहे हैं कि आज की डेट में कैसे बेरोजगारी बढ़ रही है, महंगाई बढ़ रही है, जिसके कारण क्या है कि कहीं ना कहीं हमारे देश में ये युवा हैं वो गलत रास्ते पे या फिर एक तरीके से वो बेरोजगार होकर कुछ ना कुछ गलत और रास्ता मतलब तैयार कर लेते हैं, हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं हो पा रही है। तो सबसे ज्यादा ये प्रभाव हमें देखने को मिला है SDG एट के ऊपर। अब बात करते हैं इस रिपोर्ट के अनुसार जो भारत की जलवायु कार्रवाई है, यानी कि जो क्लाइमेट एक्शन है, उसकी राह पे भारत ने कुछ अच्छा प्रदर्शन किया है। लेकिन अभी हाल ही में एक state of India's environment report 2022 निकाली गई थी, जिसने बोला था कि देश ने इस क्लाइमेट एक्शन में कुछ अच्छी चीज, अच्छी चीजें हासिल नहीं की हैं, चुनौतियों का सामना कर रहा है इसके अंदर। जलवायु कार्रवाई पर भारत के प्रदर्शन SDG एट थर्टीन में दो हज़ार उन्नीस बीस की तुलना में अगर बात करें तो गिरावट आई है। भारत के समग्र प्रदर्शन में गिरावट मुख्य रूप से आठ राज्यों की वजह से आई है। बिहार, तेलंगाना, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, पंजाब, झारखंड, इनके कारण, जिन्होंने SDG एटीन के थर्टीन के अंदर पिछले दो सालों में लगातार गिरावट देखने को मिली है। अब प्रोग्रेस कहाँ गई? देखिए प्रोग्रेस तो इतनी कुछ खास की नहीं हमने। पिछले जो साल की अगर मैं बात करूं 2021 की, तो हमारे जो 10 जो गोल हैं उसमें हमने एक स्टेबिलिटी बना के रखी है, इंक्रीज नहीं किया तो डिक्रीज भी नहीं किया, बात ये वाली आती है। और साथ ही साथ हाँ, हमने SDG 2 जो ये भुखमरी है तो उसको हमने समाप्त करने में, या फिर कहें कि जो SDG 3 है जिसके अंदर बोला गया गुड हेल्थ, इसको समाप्त प्राप्त करने में, और SDG 6 है water and clean water and sanitization, इसको प्राप्त करने में कहीं ना कहीं भारत ने कुछ अच्छा प्रदर्शन किया है यहाँ पर। अब रिकमेंडेशन क्या की गई है कि भैया SDG को कैसे इंक्रीज किया जाए या कैसे इन गोल को प्राप्त किया जाए। तो देखिए बोला गया है कि जो भी कोविड नाइन्टीन के दौरान आपने जो भी पार्टनरशिप या फिर कि जो भी आपने इनोवेशन किए हैं उन सब चीज़ों को एक साथ लेकर आइए ताकि SDG को बढ़ावा मिल सके। जो भी आप टेक्नोलॉजी होगी, जो भी साइंस होगी, उन सब चीज़ों का आप यूज़ करिए सही ढंग से ताकि आप SDG को सही ढंग से मतलब कि जो इसमें प्रोग्रेस है वो कर पाएँ। अब यहाँ पर these call for increased and prolonged investment in statistical capacities, research and development and education skill. बोला गया है कि सीधी सी बात है भाई, आपको इन सब चीज़ों को हासिल करना है तो आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो गया, इन सब चीज़ों के ऊपर काफ़ी टाइम के लिए जोर देना होगा। आप स्टैटिस्टिकल डेटा मतलब कि एक तरीके से संख्यायिकी क्षमताओं को, रिसर्च एंड डेवलपमेंट को, शिक्षा के ऊपर, कौशल के ऊपर, इसमें काफ़ी टाइम तक आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा, इस पर फोकस करना होगा, तब जाके SDG जो है वो प्राप्त होने की कगार पर हम पहुंच पाएंगे। निवेश में वृद्धि करनी होगी। देखिए SDG लक्ष्य हासिल करना मूल रूप से भौतिक बुनियादी ढांचे यानी कि जो रिन्यूएबल एनर्जी होगी, जो डिजिटल टेक्नोलॉजी होगी, जो मानव पूंजी है, मानव पूंजी में जो स्वास्थ्य है, जो शिक्षा से, इसमें निवेश हेतु एक एजेंडा लेकर आना होगा। इस तरह इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट करनी होगी, निवेश बढ़ाना होगा इसमें। अब भी दुनिया में अगर मैं बात करूं, जितने गरीब लोग हैं उन गरीब लोगों की आधी जनसंख्या के पास बाजार पहुंच नहीं है, मतलब कि उनके पास मार्केट नहीं है। अगर कोई सामान खरीदना है, बेचना है, तो वो मार्केट इनके पास नहीं है। अब यहाँ पर इस चीज को दूर करना होगा। ये भारत की बात नहीं हो रही, अब यहाँ पर पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है। एसडीएसएन कैसे इस चीज को लागू करेगा, अब उनकी बात हो रही है। गरीब और कमजोर देशों को इन संकट के कारण बहुत ज्यादा नुकसान भी हो रहा है, क्योंकि उनके पास मार्केट तक पहुंच नहीं है, मार्केट एक्सेस नहीं कर पा रहे हैं। तो उम्मीद करता हूं कि ये कंप्लीट चैप्टर SDG का आपको समझ में आ गया होगा। 17 जो SDG हैं वो आपको समझ में आ गए होंगे, क्योंकि एग्जाम में पूछ लिया जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट इशू है। खैर पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video.